आगे की क्लास स्टार्ट करते हैं आज। कल तक हमने बैलेंस शीट बनाने वाला पार्ट कवर किया था। बैलेंस शीट बनाए थे और बैलेंस शीट के साथ नोट्स टू अकाउंट में कैसे शेयर्स को दिखाते हैं ये हम लोग देखे थे। आज हम लोग एक्चुअल काम चालू करने वाले हैं। ये थोड़ा सा थ्योरेटिकल एस्पेक्ट में आ जाता है, बहुत ज़्यादा नहीं था। आज हम लोग जो चालू कर रहे हैं ना बच्चों, उसका नाम है issue of shares. ठीक है, शेयर्स को इशू करने के दो तरीके होते हैं। आपको मान लो शेयर्स आपका एक सामान है, आप कंपनी हो, आपका एक सामान है, आप सामान को दो तरीके से बेच सकते हो, या तो पैसे के बदले, या तो पैसे के बदले कोई और चीज मिले, यानी कि issue of shares for cash और दूसरा issue of shares for consideration other than cash, है ना। कैश तो सब समझते हो, मैं आप कंपनी हो, आपने शेयर इशू किया, मैंने खरीदा, मैं आपको कैश दूंगा। कंसिडरेशन अदर देन कैश का मतलब होता है, मान लो आप एक बहुत बड़ी कंपनी हो, मान लो आप रिलायंस हो, रिलायंस इंडिया लिमिटेड, आप मुझसे ये बिल्डिंग खरीदना चाहते हो, मैं बोला दो करोड़ रुपए, आप बोले एक काम करो, दो करोड़ रुपए कैश में ना लेके दो करोड़ रुपए के रिलायंस कंपनी के शेयर हम आपको दे देते हैं, और मैं खुशी खुशी मान गया और अपनी बिल्डिंग आपको देके आपसे शेयर ले लिया। इसको बोलते हैं कंसिडरेशन अदर देन कैश, यानी कि वापसी में आपको कैश नहीं, बिल्डिंग आई, ठीक है, और मुझे आपके शेयर्स आए। शेयर्स लेने के फायदे क्या होते हैं? एक बड़ी मजबूत कंपनी के आप शेयर्स लोगे तो कल को वो शेयर्स का रेट शेयर मार्केट में बढ़ता ही है, तो दो करोड़ हो सकता है छह महीने में दो करोड़ बीस लाख हो जाए, है ना, तो ये मेरा तो फायदा ही होगा। तो इस प्रकार से हम दो तरीके से शेयर्स को इशू करते हैं। अब हम लोग इसको बाद में कवर करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में आएगा ही आएगा, है ना, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक ही है। दोनों के एक एक तीन तीन मार्क के क्वेश्चन हमको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो पहला हमारा पार्ट होता है, आ, हम लोग क्या देखने वाले हैं, कैश में इशू करना देखने वाले हैं। तो issue of shares for cash मेरा आज का टॉपिक है। बच्चों दो तरीके से इशू होता है, मैं आपको ये दो तरीके पहले भी बता चुका हूं, फिर से बता रहा हूं, ठीक है। पहला तरीका होता है एक मुश्त उठाना, जो आजकल चल रहा है, है ना, इजी तरीका, इसको बोलते हैं लंप सम। लंप सम मतलब एक मुश्त उठाना। और दूसरा होता है इन इंस्टॉलमेंट्स। जनरली ये दोनों अलग अलग समझाने के टॉपिक है, पर मैं क्या सोच रहा था, मैं आप लोग को ये एक साथ एक एग्जाम्पल लेके दोनों टॉपिक समझाऊंगा ताकि आप लोग को समझने में ना आसानी जाए। ठीक है, मैं एक क्वेश्चन उठा रहा हूं अपने मन से बना के, उसको आपको दोनों मेथड से समझाऊंगा। एक कंपनी है जिसका नाम है एबीसी लिमिटेड, वो इशू कर रही है हंड्रेड इक्विटी शेयर और एक शेयर है दस रुपए का। पहले केस में लमसम में इशू कर रही है और दूसरे केस में कैसे कर रही है देखो, एप्लीकेशन पे कंपनी दो रुपए मांग रही है, अलॉटमेंट में तीन रुपए मांग रही है, फर्स्ट कॉल में तीन रुपए मांग रही है और बैलेंस बचा हुआ आखिरी कॉल में मांग रही है। कितना बैलेंस होगा भाइयों? दस रुपए का एक शेयर है तो तीन दो पांच तीन आठ और ये दो दस, ठीक है, ऐसे ये मांग रही है। तो क्वेश्चन वही है, फिर ध्यान दीजिएगा, टोटल शेयर्स कितने इशू हो रहे हैं? सौ, एक शेयर कितने का है? दस। पहले हम लोग कर रहे हैं लमसम, बाद में उसी को करेंगे इंस्टॉलमेंट्स। ठीक है, लमसम की बात करता हूं तो मैंने बोला एक मुश्त, एक मुश्त मतलब आपने एप्लीकेशन दिया और मैंने तुरंत आपको अलॉटमेंट कर दिया। अलॉटमेंट मतलब आपको शेयर्स अलॉट करना। एप्लीकेशन देने का मतलब क्या होता है? आप इच्छुक थे लेने के लिए, आप अप्लाई किए, आपने एप्लीकेशन भरा, मैंने आपको उसका अलॉटमेंट दिया, ठीक है, मतलब मैंने आपको शेयर्स अलॉट कर दिए। तो पहले आपको पैसा आएगा, हमको सिर्फ अब जर्नल एंट्री करनी है और कुछ नहीं करना है इस चैप्टर में, ठीक है। तो पहले पैसा आएगा तो डेबिट व्हाट कम्स इन, पैसा आया अंदर तो कैश या बैंक आता है, आपके बैंक में पैसा आ गया, bank account debit to share application and allotment account. Account का नाम है एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट अकाउंट। तुरंत अप्लाई किए, तुरंत अलॉट कर दी। कितना हुआ? सौ शेयर था, एक शेयर दस रुपए का है, टोटल कितना पैसा आया? हजार रुपए आया। अब शेयर्स में आपको जो पैसा मिलता है ना, शेयर्स लेने वाले मालिक बनते हैं, तो शेयर से मिलने वाला पैसा बनता है कैपिटल। क्या बनता है बच्चों? कैपिटल। तो इस पैसे को आप यहाँ खड़े नहीं रख सकते। आपको पता है हम लोग कोई भी चीज को कभी खड़े नहीं छोड़ते अकाउंट्स में, उसको कहीं ना कहीं ट्रांसफर करते हैं। जैसे एक्सपेंस होता था तो प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर कर देते थे, प्रॉफिट होता था तो भी प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करते थे, कहीं ना कहीं उसको ट्रांसफर करके छोड़ा जाता था। तो ये शेयर अलॉटमेंट में पड़ा है, अभी बैंक में पैसा आया, शेयर अलॉटमेंट अकाउंट में पड़ा है, एप्लीकेशन अलॉटमेंट को ऊपर फेंक के उसको हम लोग ट्रांसफर करेंगे दूसरे में, ये ऊपर जाएगा तो सेकंड एंट्री हो जाएगी share application and allotment account debit to share capital account, to share capital account. ध्यान दीजिएगा, हमको यहाँ पे ना नरेशन भी लिखनी होती है, तब इसको कंप्लीट माना जाता है। हमको यहाँ पे नरेशन भी लिखनी होती है, तब इसको कंप्लीट माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जब पैसा आएगा तो नरेशन होगी बीइंग एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड या रिसीव्ड ऑन 100 शेयर्स। यहाँ पे being application money transferred, transferred को शॉर्ट फॉर्म में ना टी स्लैश डी लिखते हैं, transfer to share capital account. ऐसे हम लोग यहाँ पे नरेशन भी लिखेंगे। ये दो एंट्री होगी और आपका लमसम हो जाएगा खत्म। आपको ये समझना पड़ेगा कि पहली एंट्री में आपको पैसा मिला, बैंक में पैसा आया, कैसे आया? एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट के थ्रू आया, तो bank account debit to share application and allotment account. बाद में आपने उस पैसे को क्या कर दिया? शेयर कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, तो share application and allotment to share capital account. ये हुआ लमसम, मतलब एक ही बार में पूरा पैसा मिल गया, या किस्तों में मिल रहा है, इंस्टॉलमेंट में, तो किस्तों में एंट्री होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझ गए तो आधा चैप्टर आप लोग समझ जाएँगे। ठीक है, पहले इसको समझाता, फिर इसके क्वेश्चन बनाता, फिर इसको समझाता, इसलिए मैं एक क्वेश्चन में आपको दोनों मेथड, दोनों पार्ट समझा रहा हूं ताकि हम दोनों के क्वेश्चन आराम से बना सकें। तो यहां पे भी सबसे पहले क्या हुआ? एप्लीकेशन भरा गया, है ना। कितने शेयर्स के लिए एप्लीकेशन भरा गया? 100 शेयर्स के लिए एप्लीकेशन भरा गया और उसमें 2 रुपए आया। तो एंट्री हो जाएगी यहां पे पहली, bank account debit to share application account, सिर्फ एप्लीकेशन आए। ध्यान दीजिएगा कितने शेयर हैं और एप्लीकेशन का कितना रुपए है, तो टोटल कितना पैसा आएगा? 200। ठीक है, 200 रुपीज आपको आया। यहां पे क्या लिखोगे? क्या हो गया वरदान? बीइंग एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड। ठीक है, ये हुई हमारी पहली एंट्री। सेम काम करूंगा मैं, बीइंग एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड। अब इस पैसे को आप क्या करोगे? खड़े नहीं छोड़ सकते, बोला ना, तुरंत कहां ट्रांसफर करोगे? शेयर कैपिटल अकाउंट। तो दूसरी एंट्री क्या हो जाएगी? शेयर एप्लीकेशन ऊपर चले जाएगा, शेयर Debit to share capital account. ये पूरा दो सौ रुपए हमने ट्रांसफर कर दिया। यहां क्या लिखेंगे? Being application money transfer to share capital account. Clear है यहां तक? बस इतना समझ जाओ, पहले एप्लीकेशन के साथ पैसा पहले आता है, यानी कि बैंक एंट्री पहले आती है और बाद में उसको ट्रांसफर करते हैं। दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठवें जितने भी होंगे उसके बाद अलॉटमेंट से आगे तक हमको एंट्रियों को उल्टा कर देना, यानी कि पहले आप मांगोगे और फिर पैसा मिलेगा। पहली एंट्री में पहले मिलता है उसको ट्रांसफर करते हैं, दूसरे से आप मांगते हो और आपको पैसा मिलता है। यानी कि सर सेकंड केस से ये एंट्री चल जाएगी ऊपर और ये एंट्री आ जाएगी नीचे। तो मैं एप्लीकेशन के बाद जब अलॉटमेंट पे आऊंगा, है ना, ये मेरा एप्लीकेशन का दो एंट्री हो गया खत्म। चलो अलॉटमेंट की तरफ, पहले आप मांगोगे तो क्या होगी entry? Share allotment account debit to share capital account. हाँ भाई, कितना पैसा है? सौ शेयर है और तीन रुपए है, तो कितना मांगोगे आप? तीन सौ। किस्तों में कैसे होता है समझ रहे हो? पहले एप्लीकेशन भरते हैं तो पहले बार में पैसा जाता है, दूसरी बार से आपको मांगना पड़ता है। मांगने को बोलते हैं ड्यू हो गया है दे दो। तो यहां पे नरेशन आएगा बीइंग अलॉटमेंट मनी ड्यू, और स्पेसिफिक लिखना है तो being allotment money due on hundred shares, ऐसा लिख सकते हो। ठीक है, फिर पैसा देगा अगला, देगा ना, क्या एंट्री हो जाएगी? पैसा देगा तो पैसा आया तो एंट्री हो जाएगी bank account debit to share allotment account. ये तीन सौ रुपए पूरा आपको आ गया। क्या लिखेंगे इसमें? बीइंग अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड। ठीक है, यहां तक क्लियर है? आपने दो किस्तें पूरी कर ली, फिर आएगा क्या? फर्स्ट कॉल। फर्स्ट कॉल कितने का है? तीन रुपए का, और फिर लास्ट कॉल अपना जो होगा सेकंड एंड फाइनल कॉल, वो दो रुपए का होगा। तो चलो ये भी कर लेते हैं। हाँ, अगली एंट्री फर्स्ट कॉल की करूं, ड्यू करूंगा पहले। Share first call account debit to share capital account. कितना था? तीन रुपए था, तो कितना हो जाएगा?
तीन सौ हो जाएगा। समझ में आ रहा है सबको? क्या लिखूंगा? बीइंग, हाँ first call, sorry, being first call money due on hundred shares. ये आपका ड्यू एंट्री हो गया। आगे बढ़े, पैसा मिलेगा तो bank account debit to share first call account. ठीक भाई लोग, क्या लिखूंगा? Being first call money received. ठीक है, यहां तक आगे बढ़ सकता हूं। आगे जब आप बढ़ोगे तो एक लास्ट बचा है अपना सेकंड कॉल, और वही आखिरी कॉल है, यानी कि फाइनल कॉल है। तो इसको क्या लिखेंगे? Share second and final call account debit. Final मतलब आखिरी, टू शेयर कैपिटल अकाउंट। हाँ भाई, सौ शेयर थे, कितना रुपए था? दो रुपए था, तो कितना हो जाएगा? क्या आएगी narration? Being final call amount due. ठीक है, और लास्ट में जब इसका पैसा मिलेगा तो हाँ बीइंग फाइनल कॉल मनी या अमाउंट रिसीव। और इसी के साथ सारी एंट्रियां खत्म। देखिए कितना सिंपल है, बस थोड़ा हाथ दुखता है, खूब सारा लिखना पड़ता है, पर कितना सिंपल है शेयर्स। देखिए हाँ, अरे इसका एक फोटो खींच के ग्रुप में डाल लो यार, नोट्स के लिए काम आएगा। अभी कुछ चल रहा है ना बीच में, फिर क्या। हाँ लेकिन इतना सिंपल होता अगर तो बच्चे इतना डरते थोड़ी।
ठीक है ना, छोटा करोगे तो मोटा होता ही है। आप लोग समझ तो रहे हो ना कि अलग अलग करके डालूं, ले इसको अलग से भी डाल देते हैं। ऐसा कैसा करो, तुम लोग लिखोगे इसलिए मैं डाल रहा हूं ना। चलिए नोट्स भी आपके ग्रुप में डाल दिया गया, आप कुछ क्वेश्चन बनाया जाए। आ जाइए इलस्ट्रेशन नंबर 4 में आ जाओ। बुक नहीं भी है अगर तो मैं क्वेश्चन बोर्ड में लिखूंगा, आप लोग को देखते चलना है, ठीक है। इलस्ट्रेशन 4 बोलता है डायनामिक लिमिटेड इशूड, मैं बना रहा हूं अभी इलस्ट्रेशन 4 8.22 नई बुक से। बोल रहा है Dynamic Limited issued for subscription on 1 April की कितना इशू किया, 1 lakh equity share of rupees 10 each. कैसे बोला है, पेबल एट पार, पार मतलब आपको बताया था पार और प्रीमियम, पार मतलब 10 का माल 10 में दिया, along with application. Application were received for all the shares by 30th April 2004 and the shares were allotted on 15th May. तो 30 अप्रैल को आपको सारे के सारे शेयर्स का एप्लीकेशन आ गया और 15 मई को आप किए, आपको जनरल एंट्री करना है ये मानते हुए कि लमसम में पेमेंट हुआ है। तो इधर देखो 30 अप्रैल को आया तो 30 अप्रैल 2024 को होगी पहली एंट्री, लमसम की पहली entry, bank account debit, bank account debit to share application and allotment account. कितना है भाई, 1 लाख इक्विटी शेयर है और एक 10 रुपए का है, तो टोटल कितना हो जाएगा, 10 लाख। ठीक है, यहां पे क्या लिखेंगे, being application money रिसीव्ड, ठीक है। उसके बाद बोला है कि 15 दिन बाद डेट दिया है तो हम लोग डेट को इंपॉर्टेंस देंगे। 15 दिन बाद का डेट शायद दिया हुआ है, हाँ 15 मई दिया है तो 15 मई दिया है, नहीं दिया है तो फिर अपन डायरेक्ट एंट्री करते जाएँगे, है ना। 15 मई 2024 को हमने उनको शेयर्स अलॉट कर दिया, यानी कि इस पैसे को लेके उनको शेयर कैपिटल में ट्रांसफर कर दिया, यानी कि share application and allotment account debit to share capital account, ये पूरा पैसा हो जाएगा ट्रांसफर। इसके बाद being application money transfer to share capital account, इसको कुछ लोग ये भी लिखते हैं कि being, uh, 1 lakh shares allotted to the applicants, दोनों का मतलब वही है, ठीक है। आप अलॉट किए मतलब आप शेयर कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए। तो मैंने आपको एक क्वेश्चन दिखा दिया लमसम का बना के, अब ऐसे ही मैं आपको एक क्वेश्चन बना के दिखा रहा हूँ इंस्टॉलमेंट का, फिर आप लोग की बारी आएगी, आप लोग को थोड़ा सा क्वेश्चन खुद से बनाना है, ठीक है। तो इसको देखने के बाद एक बार इलस्ट्रेशन 5 देखो, जस्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, हमको इंस्टॉलमेंट का भी एक क्वेश्चन बना लिया जाए। बोलता है Akash limited invited application for 10,000 shares. तो भैया कितने शेयर हैं? 10,000 शेयर। एक शेयर कितने का है? 10 रुपए का है। अमाउंट कैसे देना है देख लो, एप्लीकेशन पे 3, अलॉटमेंट में 4, and balance rupees 3 on first and final call. तो बचा कुचा फर्स्ट कॉल में 4 3 7 और 3 10, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है इशू फुली सब्सक्राइब्ड हो गया, अपने को क्या करने का है, जर्नल एंट्री पास करने का है। चलो पहली एंट्री बताओ, डेट वेट कुछ नहीं दिया है, टेंशन ही नहीं है, एंट्री करते जाएँगे सीधे। हाँ, bank account debit to share application account, कितना भाई, 10,000 इंटू 3, कितना मिला, 30,000 रुपए आपको एप्लीकेशन के साथ मिला। अब मैं नरेशन आप लोग के भरोसे छोड़ सकता हूं। क्या क्या लिखा हुआ है, बीइंग एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड। अगली entry share debit to share capital account, ये 30,000 हमने पूरा ट्रांसफर कर दिया, ठीक है। चलिए तीसरी एंट्री ड्यू करने की, ये ऊपर चल जाएगी, ये नीचे आ जाएगी, तो share allotment account debit to to share, हाँ भाई दस हजार शेयर इंटू चार रुपए कितना हो जाएगा? चालीस हजार हो जाएगा। क्लियर है यहां तक सबको? फिर क्या होगा? फिर आपको इसका पैसा मिलेगा, पैसा मिलेगा तो एंट्री क्या हो जाएगी? Bank account debit to share allotment account, पूरा चालीस हजार आपको एक साथ मिल जाएगा। ठीक है, यहां तक क्लियर है? फर्स्ट कॉल मांगू अब, share first and final call account debit to share capital account, कितना? तीस हजार होगा। और आखिर में ये पैसा मिलेगा जब bank account debit to share first and final call account. और इसी के साथ ये इंस्टॉलमेंट वाले नॉर्मल क्वेश्चन हो गए। तो जब तक इंस्टॉलमेंट पार में होगा या जब तक लमसम का क्वेश्चन पार में होगा, हमको ऐसे बनाना है। पार के बाद एक स्टेप आगे बढ़ेंगे तो हमको मिलेंगे प्रीमियम वाले क्वेश्चन। डिस्काउंट में शेयर्स इशू नहीं होते, सिलेबस में भी नहीं है, हट चुका है। ठीक है, डिस्काउंट में डिबेंचर्स इशू होंगे तब की बात की जाएगी। हमको अभी पार के क्वेश्चन आज का टारगेट है, लमसम के सारे पार के क्वेश्चन अभी हम लोग सॉल्व करेंगे और इंस्टॉलमेंट्स के पार के क्वेश्चन चालू करेंगे। फिर अगले स्टेप में मैं आपको लेके जाऊंगा प्रीमियम। ठीक है, तो यहां तक मेरा समझाने वाला पार्ट खत्म होता है। अब मैं आपको टारगेट दे रहा हूं और आप लोग को क्वेश्चन सॉल्व करना है। ठीक है।